स्वरों का अगर आपको अभ्यास करना है तो शब्द हटाईए और शास्त्र को नचाईए ताल के साथ तो देखिए स्वर ज्यान भी बड़ेगा स्वर की जो पंच्वालिटी है वो आपकी इंक्रीज होगी नोटेशन को गाने का ये फायदा दोस्तों सानी साधानी पधामा पामा मध्यम बादी सुरह बहरवी का पामाधा पनीध सानी रे सानी साधानी नीरे निधारपा नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागा तौरविनंदन आज किशोरदा की 35th death anniversary पर दोस्तों राग भहरवी पर अधारित उनके कुछ गीत आपके समक्ष में रखोंगा राग एक रंग अनेक जी हाँ दोस्तों RD बर्मन साब और SD बर्मन साब की दो अलग-अलग मूट के गाने दोनों ही भहरवी पर अधारित हैं आज मैं आपके समक्ष रखोंगा एक 1971 अमर प्रेम का गीत है और एक 1957 पेंग गेस्ट का गीत है दोस्तों कई मेरे सब्सक्राइबर्स ने तो अंदाजा लगा भी लियोगा किन गीतों की मैं बात कर रहा हूँ ऐसा गीत अमर प्रेम से जिसमें राग भहरवी का प्रियोग हुआ देखिए भहरवी रेगा धानी कॉमल और आश्रे राग है बेसिक रागस में से याता है सारे गमापा धानी सांग सानी धापा मागरे सारे गमरे सानी धानी सारे गरे सांग तो देखिए दोस्तों मध्यम वादी है समवादी शडज है संपूर्ण जाती का ये राग है भहरवी ही इसका थाठ है कॉमन रागस में से आता है ये थियोरी पस काफी है इन गानों को समझने के लिए रेगा धानी कोमल मैंने आपको बताया लेकिन तीवर मध्यम का विवादी प्रयोग इस गीत में मैं आपको बताऊंगा इस कारण से ये मिश्र भहरवी कहलाती है कौन से गीत की बात कर रहा हूँ चिंगारी कोई भढ़के दोस्तों आप स्टार्टिंग में देखे किशोरदा का जो वोईस का जो टेक्शर था जो रेजोनेंस थी उनकी आवाज में वो हमिंग से इस थापित होती है दो ओर्णामेंट्स का काफी प्रयोग है इस गाने में एक तो कन स्वर और दूसरा मेंड सागरे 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 सापाधा पामा जिंगारी कोई भड़के तो सावन उसे बुझाए सावन जो अगन लगाए उसे कौन भुझाए हो उसे कौन भुझाए अब इत्ता देखिए शास्त्रे एक बार मैं बताता हूँ हमारे आनन बक्षी जी की कलम से आडी बर्मन जी की क्या रचना है सा सारे सा सारे सा सा पाधपमा मागा मागा मामा गसा गरिसा नी आप देखिए कौन भुझाए अब उसे शब्द पर आप देखिए क्रोमेटिक प्रियोग दोनों मध्यम का उसे कौन मामा मगर मगरिसा सा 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 इसका प्रारंबिक स्थान दोस्तों देखिए दागे नाती नाक चिंगारी कोही भड़के है तो सावन उसे भुझाए सावन जो अगन लगाए उसे कौन भुझाए आगे देखिए सा सारे सा सारे सा सा पाधबमा मागा गामा गामा मागा सा गरिसा नी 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 सा नी सारे सा सा गा गा गरिमा गरिसा सा सा हो उसे कौन भुझाए पत जड़ जो बाग उजाडे वो बाग बाहार किलाए वो बाग बाहार में उजडे अब देखिए दोस्तों इसका अंत्रा इसमें भी बहरवी की छटा हमें साफ देखने को मिलती है देखिए हमसे मत पूछो कैसे मंदिर तूटा सपनों का तो देखिए पापा धापा पाधा पापा धापा धापा मामा मामा अगा पामा मामा पामगा अगे यही हमसे मत पूछो कैसे मंदिर तूटा सपनों का अब तीवर मध्यम का जियो मैं बात कर रहा था विवादी के रूप में क्या सुन्दर प्रियोग किया है having regards to the aesthetics of music लोगों की बात नहीं है अब देखिए सारे गामा अधा मागरे साथ मन्जिले अपनी जगा है रास्ते अपनी जगा देखा होगा आपने मेरा ये वेला लेक्चर नहीं देखा तो देख लेना इसमें भी भेरवी और तोड़ी का मिश्रान है गीत किशोरदा का यह देखिए एक ही सिंगर एक ही राग आपका कंटेंट किता फिल्टर्ड रूप में तयार होता है यही मेरा एम है कि शास्त्री संगीत को इन अनमोल गीतों द्वारा मैं प्रमोट कर पाऊं और जंजन तक पहुचा पाऊं कौन-कौन मेरा साथ देने को तयार है कमेंट जरूर किया कीजिए दोस्तों क्योंकि यह मेरी उर्जा का स्तरोत है तो आप देखिए मैंने आपको को रिलेट कराया वपीदा की सरचना से लोगों की बात नहीं है मामा मधा मागा धा मागा रे मगरे सासा रे मागरे मगरे सासा ये किस्सा है अपनों का कोई दुश्मन ठेस लगाए तो मीत जिया बहलाए मनमीत जो घाव लगाए उसे कौन मेटाए हो उसे कौन मेटाए तो ये पहला गीत था दोस्तों है होप आपको समझ आया 1971 में गीत था और 57 में ही देखिए शुद भहरवी का प्रियोग मतलब एक भी जगा भहरवी डाइवर्ट नहीं होती संपून रूफ से बहरवी का शास्त्र स्डी बर्मन साब ने पेंग गेस्ट में इस गीत के जरीए प्रियोग किया है किशोरदा की आवाज में दोस्तों हमारे जो लिरिक्स मजरू सुल्तान पुरी साब के थे फर्स्ट अक्टूबर को मेरा लेक्चर आप जरूर देखना मजरू सुल्तान पुरी जी और स्डी बर्मन साब को डेडिकेट किया था उनी का ही कॉंबिनेशन वापस इस ट्रिब्यूट में भी मैं परस्तुत कर रहा हूं लेकिन गीत अलागे आप जानते हैं मेरे हर लेक्चर में आपको नई चीज नई गीतों की जरूर सीखने को मिलेगी जैसे देखे किरवानी वेश सॉंग्स ओफ किशोरदा या फिर जिंजोटी वेश सॉंग्स ओफ किशोरदा ये जरूर देख लेए ना पिछले साल की मेरे टिर्ब्यूट है बैरहाल माना जनाब ने पुकारा नहीं क्या मेरा साथ भी गवारा नहीं मुफ्त में बनके चल दी ये तनके वला जवाब तुमारा नहीं जरेगा मापा तो पापा पापा धपा मापा नी धपा अब यहाँ पुकारा मींड कि शोडदा का जो डाइनेमिक्स था पुकारा नहीं क्या मेरा साथ भी गवारा नहीं मुफ्त में बनके चल दिये तनके बल्ला जवाब तुमारा नहीं जरेगा मापा माना जनाब ने पुकारा नहीं आप देखिए second beat of केरवा इससे ये start उता है दुरुत केरवा का प्रेयोग इसमें देखिए एक बार just for your riyas अगर आप track के इलावा भी आप riyas खड़ना चाहते हैं दागे ना तीना के दिने दागे ना तीना के दिने दामाना जनाब ने पुकारा नहीं क्या मेरा साथ भी गवारा नहीं मुफ्त में बन के चल दिये तन के वला जवाब तुमारा नहीं माना जनाब ने पुकारा नहीं आप देखो पाप पप धपा-मा पनिदपा पाप पप धपा-मागगः नहीं मामा मामा प pyramhal मामा मामा प क toolbar स स स स स स म स् ग म अगळे स सरिंगा मप पॉप प पप पप थभी हवारा ्थ पहँ प पनि एदभा मॅ गवा देख स म सम समा जाया तो क्यों भेरवी शुद रूप से हमें इस गीत में दिखाई देती अंत्रे की तरफ लेके चलता हूं दोस्तों अब अंत्रे में देखिए दोस्तों जंपिंग नोट का क्या SD बर्वन साब ने प्रयोप किया है कि शोड़दा की आवाज में या रुका चलन है गोलामी अब देते हैं हसीनों को सलामी आप देखेए सुनने में बहुत असान है लेकिन आप गाकर देखिए जंपिंग नोट है सानी साधानी पधामा पामा मध्यम बादी सुरह बहरवी का पामाधा पनी धसानी रे सानी साधानी यारोता चलन है गुलामी देते है हसीनों को सलामी गुसा न कीजिए जाने भी दीजिए गुसा न कीजिए ओ सारे स्वर कुमल हैं अगर आपको अभ्यास करना है तो शब्द हटाईए और शास्त्र को नचाईए ताल के साथ तो देखिए स्वर ज्यान भी बड़ेगा स्वर की जो पंच्वालिटी है वो आपकी इंक्रीज होगी नोटेशन को गाने का ये फायदा दोस्त और मेरे इस्टुमेंटलिस्ट जो सब्सक्राइबर्स हैं वो तो अपना आशिरवाद देती रहते हैं तो आपके लिए भी इनोटेशन कारम दसें दखे तो सानी सधानी पदमा पामा पाम पामा अधाप निधा सांडीरेशा, सानी साधानी साधानी पाधा मापामा पामा धा पानी धा सानी रेसा सारे गरेसा नी सारे सानी धा सानी धा पानी धा पामा मामा गरेसा सारे गरेसा माना जन आबने फुकारा नहीं या रुका चलन है गुलामी देते हैं हसीनों को सलामी गुसा नगीजिये जाने भी दीजिये बंदगी तो बंदगी तो लीजिये साहब माना जनाब उन्हें पुकारा नहीं क्या मेरा साथ भी गवारा नहीं मुफ्त में बनके चल दी ये तनके बला जवाब तुमारा नहीं माना जनाब ने पुकारा नहीं लेकिन किशोरदा को दोस्तों हमेशा हम पुकारते रहेंगे संगीत मही रूप से आज उनकी बरसी पर उनको मैं नमन करता हूँ वीडियो को शेर जरूर कर देना अगर आप किशोरदा के फैन हैं आगे किशोरदा की कौन-कौन सी रचना है आपको चाहिए जरूर बताइएगा वैसे मेरा रेट्रो बैज चल रहा है उसमें मैं इसी प्रकार के गीत लेता हूँ दोस्तों फिफ्टीस से लेके एटीस के जो सौंग से हमारे राग बेज्ट वो मैं सिखाता हूँ नोटेशन सहेत हर क्लास में नया सौंग तो आप कभी भी जॉइन कर सकते हैं या फिर बॉलिवट सौंग का भी एक मेरा बैज चल रहा है सपोर्ट कीजेगा आप चैनल को सब्सक्राइब करकर और मेंबर्शिप भी आप ले सकते हैं ओम शान्ति